हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel EPF and ESIC expert में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपने pf का पूरा पैसा कैसे निकाल सकते हैं। अगर आपने किसी भी कंपनी में काम करना बंद कर दिया है या आप किसी कंपनी में काम नहीं कर रहे हैं तो ऐसे में आप अपना पूरा पैसा कैसे निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा सिंपल तरीके से स्टेप बाय स्टेप कि कैसे आप अपना pf का पूरा पैसा निकाल सकते हैं। और दोस्तों बहुत से एम्प्लॉयज़ को ये प्रॉब्लम ज़्यादा आती है कि सर 15G Form का हम कैसे यूज़ करें, तो वो भी मैं दोस्तों इस वीडियो में आपको आगे बताऊंगा कि आप किस तरीके से 15G Form का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को, और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं डेस्कटॉप की स्क्रीन पर, और जैसा कि दोस्तों मैं हर एक वीडियो में आपको बताता हूँ सिंपल स्टेप में कैसे क्या करना है। अगर आप एक बिगिनर हैं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको गूगल में सर्च करना है मेंबर होम। जैसे ही आप मेंबर होम सर्च करते हो आपको पहले ही लिंक पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप अपना यूएन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा फिल करने के बाद साइन इन पर क्लिक कर सकते हैं। अब दोस्तों इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगा, वहां से जाकर भी आप इसे डायरेक्ट ओपन कर सकते हैं। और दोस्तों जिनके पास लैपटॉप नहीं है वो दोस्तों मोबाइल में भी इस प्रोसेस को कर सकते हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। तो चलिए अब हम यहाँ पर अपना यूएन नंबर डालते हैं। दोस्तों हमने अपना यूएन नंबर, पासवर्ड और कैप्चा फिल कर लिया है। अब हम साइन इन पर क्लिक करेंगे। दोस्तों हमने अपना यूएन नंबर लॉगिन कर लिया है सक्सेसफुली। अब दोस्तों यहाँ पर आपको मैं कुछ बातें बता देता हूँ जिससे आप अपना pf का जो पूरा पैसा है उसे आसानी से निकाल सकें। दोस्तों सबसे पहले तो अगर आपकी केवाईसी नहीं है आपको केवाईसी अपडेट करानी पड़ेगी। अगर आपकी Date of exit कंप्लीट नहीं है आपको Date of exit डालनी पड़ेगी। और दोस्तों जिसको नहीं पता कि pf का पूरा पैसा कितना है तो दोस्तों आप आई बटन पर जाकर आप हमारी pf पासबुक की वीडियो देख सकते हैं। और दोस्तों जिसको नहीं पता कि Date of exit कैसे डाली जाती है खुद से, वो भी आपको आई बटन में वीडियो मिल जाएगा, वहां से जाकर आप इस वीडियो को देख सकते हैं। अब दोस्तों हम यहाँ पर अपना पूरा पैसा निकालने जा रहे हैं। तो दोस्तों आपको जाना है सीधे ऑनलाइन सर्विसेज में, और दोस्तों यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको पहले ही ऑप्शन पर क्लिक करना है क्लेम फॉर्म 31 90 10 C 10 D, इस पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको अकाउंट नंबर डालना होगा। और दोस्तों यहाँ पर देखो आपको Date of exit भी देखने को मिल जाती है। तो इस तरीके से आप Date of exit हमारी कंप्लीट है और केवाईसी भी कंप्लीट है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर डालना है, जो भी आपका अकाउंट नंबर है। उसके बाद दोस्तों आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है। जैसे ही आप वेरीफाई पर क्लिक करते हैं आपको यहाँ से यस कर देना है। यस करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम पर क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप ये सब प्रोसेस कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको कुछ इस तरीके का स्क्रीन देखने को मिलता है। उसके बाद आपसे पूछता है I want to apply for, यानी कि आपको यहाँ पर जब भी आप पूरा पैसा निकालने जा रहे हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन सेलेक्ट करने होंगे। सबसे पहले हम सेलेक्ट करेंगे only PF withdrawal form 90। दोस्तों हमें इसको सिलेक्ट करना है। दोस्तों जैसे ही आपने फॉर्म 90 सेलेक्ट किया तो आपके पास एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है अपलोड फॉर्म 15G। दोस्तों जिनको नहीं पता 15G Form क्या होता है कैसे भरा जाता है और किस लिए इसे अप्लाई किया जाता है, तो दोस्तों इसकी वीडियो भी मैंने आई बटन में डाल दी है, वहां से जाकर भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों शॉर्ट फॉर्म में मैं बता दूं, 15G का फॉर्म तब यूज़ किया जाता है जिनका pf का पैसा पचास हज़ार से ऊपर होता है, और जिन लोगों का pf का पैसा पचास हज़ार से कम होता है उन्हें 15G की रिक्वायरमेंट नहीं होती। तो दोस्तों हमें अभी आवश्यकता नहीं है क्योंकि हमारा जो पैसा है वो पचास हज़ार से ऊपर नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पर हम अपना एड्रेस डालेंगे, जो भी हमारा एड्रेस है। दोस्तों हमने जो अपना एड्रेस डाल दिया है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछ रहा है upload scan copy of cheque passbook. दोस्तों आपको क्या करना है, आपकी जो पासबुक है उसका अच्छे से फोटो खींचना है और उसका जो साइज़ है आपको 100 केबी से 500 केबी के बीच में रखना है। चाहे आप पासबुक का फोटो लगा दीजिए या फिर चेक का फोटो लगा दीजिए, दोनों ही आप यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आपको चूज फाइल जैसे ही आप सिलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पर जो भी आपकी पासबुक का फोटो है उसे आप सिलेक्ट कर लें। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक लेफ्ट साइड में चेक बॉक्स का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं आपको गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करना है और जैसे ही आप दोस्तों इस पर क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ओटीपी जाएगा, जो भी आपके आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी हमें यहाँ पर डालना है। दोस्तों हमने अपना ओटीपी डाल दिया है। उसके बाद दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर ओटीपी डालते हैं उसके बाद आपको valid OTP and submit claim form पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपको थोड़ा सा वेट करना है। दोस्तों जैसे ही आपने वेट किया हो और आपको नीचे दिखा दिया जाएगा OTP has been verified, e KYC updated and PF final withdrawal claim form submitted successfully, यानी कि हमारा जो फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, दोबारा से जाना है ऑनलाइन सर्विसेज वाले ऑप्शन पर और दोबारा से हमें सिलेक्ट करना है क्लेम फॉर्म 31 90 10 C 10 D। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों सेम प्रोसेस करना है, आपको यहाँ पर अपना अकाउंट नंबर डालना है और आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको येस पर करना है और प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम। दोस्तों इतना मैंने आपको पहले फर्स्ट पार्ट में बता दिया है। अब दोस्तों यहाँ पर I want to apply for, यानी कि हमें पूरा पैसा निकालना है। दोस्तों हम फॉर्म 90 सेलेक्ट कर चुके हैं। अब दोस्तों हमें क्या करना है, only pension withdrawal form 10C इसको सिलेक्ट करना है। दोस्तों जैसे ही आप सिलेक्ट करते हैं यहाँ पर आपसे 15G फॉर्म नहीं पूछेगा क्योंकि फॉर्म 90 में ही 15G फॉर्म पूछता है। अब आपको एड्रेस डालना है सिंपल, जो भी आपका एड्रेस है, और उसके बाद दोस्तों आपको दोबारा से अपनी जो बैंक की पासबुक है उसे सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको चेक बॉक्स पर क्लिक करना है और सेम आपको गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप ये करते हैं आपको दोबारा से एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना है। दोस्तों हमने ओटीपी यहाँ पर डाल दिया है। उसके बाद valid OTP and submit claim form पर आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पर दिखा दिया गया है कि हमारा जो क्लेम फॉर्म है वो सबमिटेड हो गया है। अब दोस्तों हमने अपना फॉर्म 90 और 10C दोनों भर दिए हैं ऑनलाइन। अब हम चेक करेंगे, हमें पता कैसे चलेगा कि हमने ऑनलाइन अभी फॉर्म जो भरे हैं वो हमें कहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आपको क्या करना है, आपको जाना है दोबारा से ऑनलाइन सर्विसेज वाले ऑप्शन पर। दोस्तों आपको तीसरे नंबर का जो ऑप्शन है ट्रैक क्लेम स्टेटस, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको दिखा दिया जाएगा कि फॉर्म 10C और फॉर्म 90 आपने आज की तारीख में यहाँ पर सबमिट कर दिया गया है। ठीक है, तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पर क्लेम स्टेटस अपना चेक कर सकते हैं। और दोस्तों आप बाहर से भी क्लेम स्टेटस चेक कर सकते हैं pf पासबुक के अंदर। तो दोस्तों इस तरीके से हम अपना फॉर्म 90 और फॉर्म 10 सी यानी कि pf का पूरा पैसा निकालने की प्रक्रिया पूरी करते हैं और ऐसे ही आपका पूरा पैसा निकल जाएगा। बस सिर्फ आपको ये प्रक्रिया फॉलो करनी है। तो और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके माइंड में आ रहा होगा कि सर हमने ऑनलाइन फॉर्म तो भर दिया, लेकिन हमारा pf का जो पूरा पैसा है वो कितने दिन के अंदर आता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, pf का पूरा पैसा 7 से 10 दिन के अंदर आपके अकाउंट में आ जाता है। अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है आपके डॉक्यूमेंट्स kyc से रिलेटेड बैंक पासबुक में, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और 7 दिन के अंदर आपका pf का पूरा पैसा आपके अकाउंट में आ जाएगा। दोस्तों उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर दें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें अपने सभी भाइयों के साथ। और दोस्तों आप हमें Instagram, टेलीग्राम और Twitter पर भी फॉलो कर सकते हैं। धन्यवाद। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और दोस्तों आप हमें Instagram, टेलीग्राम पर भी ज़रूर फॉलो करें और दोस्तों आप बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें जिससे जो भी नई नई अपडेट्स हैं वो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन के द्वारा मिलती रहें। धन्यवाद, जय हिंद।